हेलो फ्रेंज स्वागत है आप सभी का हेल फूलेशों किसमें तो आज की वीडियों बात करने बने हैं कि आप एक नया MI icon किसी क्रियेट करेंगे तो अगर आप के पास MI icon है तो आपको क्रियेट कर लेना है जिसे कि आपका जो है call history और कोई भी डाटा जो है वह जब भी आप डिलेट करें तो वह कि आपके मिश्राइक अपाइबर करने के बात करने के अपको यहां से को पर करेंगे को करने के बात यहां बात कि देक सकते हbor्के मिशामिया की मांड क्यलिक करने के करेंगे तो आपके सामने यह जो है सीम का जो है information ले रहा है यहां पर देख सकते हैं कि मैं already login हूँ तो यहां पर आपको क्या करना है यहां साफ sign in कर सकते हैं यहां पर है another account तो यहांप आपको क्या करना है another account पर क्लिक कर लेना है चलिए यहांप आप आपको जो है create an account using email address और यहांप आप दिसके sign in using my account आज हम जो आपको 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 चलिए मैं यहां से इमिल एटी इंटर कर लेता हूं यहांप आपको next option पर किलिक कर लेना है उसके बाद आपको यहांपको पासपूर्ट सेलेक्ट करना है यहांप आप देख सकते हैं कि 8 to 16 करेक्टर का पासपूर्ट होना चाहिए यहांपको पासपूर्ट यहांपको पासपूर्ट यहांपको पासपूर्ट करने के बाद यहांपको क्लिक कर लेना है चलिए मैं यहाँ पर पासपर से लेक कर लेता हूं और यहाँ आपको create an icon पर आपको click करना है तो जैसे ही आप create an icon पर click करेंगे तो यहाँ आप आप देख सकते हैं यह जो inter code है यह code का पहले option नहीं आ रहा था लेकिन अभी यह निया update हुआ है तो यहाँ पर आपको आपको type करना है तो आपको यहाँ पर ध्यांद प्रुबग जो है आपको यह code लेखा हुआ है यह आपको यहाँ पर type करना है यह small and capital दोनों मिला हुआ है तो आप यहाँ पर इसको type कर लेना है और यहाँ पर आपको ok option पर click कर लेना है यहाँ पर देख सकते हैं ok का option आ रहा है इस पर आपको click कर लेना है तो सामने इस तरह का option खुल के आचाएगा यहाँ आप देख सकते हैं account verify का option है corrections email go to inbox and change account ok तो यहाँ पर आप देख सकते हैं one minute check check your inbox यहाँ आप आपको email i.d. show कर रहा है और यहाँ आप देख सकते हैं to activate your account follow the link we have sent to your inbox to email id पे एक send email बेचा होगा ok तो यहाँ आप देख सकते हैं कि MI account बनाते वक्त आप आप जोUSEकी email i.d. रहे थी इसको आपको जैसे ही open करेंगे तो यहांप आप देख सकते हैं कि activate icon का option आ रहा है तो यहांप आपको activate icon का उप्स होना रहा है तो आपको वीडियो शुरू से लेकि लास्तर दिखना है तभी आपको यहांपर फुरा complete process समझ में आ जाएगा आपको activate icon का लेना है जैसे आप इस पर click करेंगे यहांप आप आप कोई भी प्रोफ्सर यहांपर select कर लेना है जैसे आप करेंगे तो यहांप को कुछ समय wait करना है चलिए यहांप आप देख सकते हैं कि यह MI account setup complete यहांप आप देख सकते हैं MI account जो है activate हो जोगा है तो यहांप अपर आप आप देख सकते हैं यहांप साइन कर सकते हैं और यहांप अपदेख सकते हैं MI account add a.e. तो यह जो है आपका add a.e. इसको आपको copy करके टख सकते हैं कि चलिए उसके बाद आपको यहांपर क्या करना है आपको पर sign in option पर click करना है. Sign in option पर click करना है. यहाँ पर successfully sign in हो चुका है. आप यहाँ पर recover email ID आप देख सकते हैं और यहाँ पर phone number भी update कर सकते हैं. ऊप कोई भी information आप edit करना चाथे हैं तो यहाँ पर edit कर सकते हैं आपको क्लिक करते हैं खाये तो sign out कर सकते हैं और यहां पाप दिख सकते हैं कि आप जो विजय रैटी यह यह देतीया किया है परसा आप बहुत यह असानी से जो है मारी एकॉन बना सकते हैं कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करें आपको इंस्टागराम का लिंक मिल जाएगा आप उसके भी हमें फ़लोग कर सकते हैं